Hello everyone, welcome to my channel hinditarotdeck222। मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइज, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूं एक collective रीडिंग और आज इस रीडिंग का टॉपिक है THIRD PARTY SITUATION, जिसमें आज हम देखेंगे कि THIRD PARTY और आपके पर्सन के बीच में करंट में चल क्या रहा है, ठीक है। और उसके साथ ही ये भी देखेंगे कि ये THIRD PARTY आपके लिए क्या फीलिंग्स रखती है, आपके बारे में क्या सोचती है, ये चीज़ देखेंगे, ठीक है। गाइज, एक जनरल और एक collective रीडिंग है तो आपसे हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है। टाइमलेस रीडिंग होगी, जब भी आपके सामने आएगी आपके लिए आपके लिए ये तभी से एप्लीकेबल हो जाएगी। ये रीडिंग मैरिड और अनमैरिड कोई भी पर्सन देख सकता है। THIRD PARTY कोई भी हो सकती है, family, friends, husband, wife, ex girlfriend, ex boyfriend, parents कोई भी हो सकते हैं। आपको ज़्यादा बेहतर पता है कि आप लोगों की सिचुएशन में THIRD PARTY कौन है। अगर THIRD PARTY है आप लोगों की सिचुएशन में तभी आप ये रीडिंग देखिएगा। चलिए देखते हैं फर्स्ट सेक्शन, दोनों के बीच में करंट में चल क्या रहा है। Please universe, please divine, please archangels, please holy angels, guide कीजिए और बताइए व्यूअर्स, मेरे व्यूअर्स के पर्सन और THIRD PARTY के बीच क्या चल रहा है, गाइड कीजिए। फाइव ऑफ सोर्ड्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चल रहा है दोनों के बीच में करंट में। सिक्स ऑफ सोर्ड्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चल रहा है करंट में व्यूअर्स और उनके पर्सन के बीच में। किंग ऑफ वॉन्ड्स, अभी तक जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि और एरीज, लियो एंड सजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि आई है। ये जो भी एनर्जीज बता रही हूँ ना गाइज मैं, ये आपके पर्सन और उस THIRD PARTY की होगी यहाँ पर, ठीक है। इन दोनों के बीच की एनर्जीज देख रहे हैं ना। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चल रहा है। तो फूल, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए मेरे व्यूअर्स और इनके पर्सन के बीच में करंट में क्या चल रहा है। The chariot, Aquarius and Cancer energy है। गाइड कीजिए यूनिवर्स क्या चल रहा है दोनों के बीच में करंट में। Three of cups, Cancer, Pisces and Scorpio, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि। डेफिनेटली यहाँ पे THIRD PARTY SITUATION में हो आप लोग। Five of cups, Cancer, Pisces and Scorpio, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि आप लोगों के लिए मई मंथ या फिर नंबर फाइव रिलेट कर सकता है THIRD PARTY और आपके पर्सन के थ्रू। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चल रहा है दोनों के बीच में करंट में क्या चल रहा है।
Seven of pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि। नंबर सेवन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, यानी कि जुलाई मंथ। कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चल रहा है THIRD PARTY और मेरे व्यूअर्स के पर्सन के बीच में करंट में क्या चल रहा है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या चल रहा है दोनों के बीच में करंट में। नंबर थ्री और मार्च मंथ भी गाइस आप लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है, आपसे किसी ना किसी तरह से ये रिलेट कर सकता है। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए, एक कार्ड और दीजिए क्या चल रहा है इन दोनों के बीच। Eight of cups, Cancer, Pisces and Scorpio, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि आया है। Bottom of the deck two of pentacles, Taurus, Virgo and Capricorn, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि। कुछ कुछ केसेस में गाइस मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन और उस THIRD PARTY के बीच में ना जो रिश्ता है वो या तो लॉन्ग डिस्टेंस relationship है इन लोगों के बीच में, या ये हो सकता है ये लोग अभी ना ज्योग्राफिकली दूरियों पे रहते हैं, ये भी यहाँ पे चांसेस हैं। मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि आप लोगों के बीच में जो THIRD PARTY है उसकी शौक की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा ये, अ, सेलिब्रेशन में, मस्ती मजाक में एंजॉय करती है अपनी लाइफ को, इसे कोई मतलब नहीं है, मतलब फुल टू एंजॉय करने वाली मुझे ये पर्सनालिटी दिखाई दे रही है। उसके अलग ऐसा भी दिखाई दे रहा है जो THIRD PARTY है ना आपके पर्सन के ऊपर बहुत ज़्यादा लीड करके रखती है, मतलब डंडा गरम करके रखती है इनके ऊपर, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। जैसे अगर इन्हें अपने कंट्रोल में लाना है तो झट से डंडा निकाल लिया और इन्हें अपने कंट्रोल में ले लिया, ऐसा है यहाँ पे इस THIRD PARTY के बारे में। आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है फैमिली को लेकर बहुत ज़्यादा डिवोटेड हैं, मतलब बेइंतहा। और आपके पार्टनर का ये भी है कि थोड़ा शॉर्ट टेम्पर्ड भी है, मतलब नेचर की बात करूँ तो बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, बहुत जल्दी प्यार भी आ जाता है। प्यार करते हैं तो एक्सट्रीम में करते हैं, गुस्सा करते हैं तो वो भी एक्सट्रीम में करते हैं। यहाँ पर शॉर्ट टेम्पर्ड हैं, दूसरों की बातों में बहुत जल्दी आ जाते हैं, बिना किसी सोचे समझे क्लैरिफिकेशंस के ये तुरंत बातों में आ जाते हैं, ऐसा यहाँ पे दिख रहा है। दिखाते हैं हमेशा ऐसे है कि ये ना हर चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट है भैया, ये इनसे ज़्यादा स्मार्ट कोई पर्सनालिटी नहीं है, इनसे ज़्यादा स्मार्ट, ये ऐसा ज़रूर आपको दिखाते होंगे, दिखाते होंगे या दिखाती होंगी, ऐसा है यहाँ पे। इन लोगों के बीच में क्या चल रहा है गाइस, देखिए मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इन लोगों के बीच में किसी बात को लेकर बेइंतहा लड़ाई हुई है, काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट हुए हैं और इतने इनके बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं कि ये लोग ना एक दूसरे को छोड़कर जाना भी चाहते हैं, ऐसा यहाँ पे लग रहा है। दोनों कार्ड्स आए हैं जो मूव ऑन को बताता है, छोड़ने को बताता है, फीलिंग्स को पीछे छोड़कर कहीं दूर जाने को बताता है, प्यार की तलाश में जाने को बताता है, हीलिंग प्रोसेस पे जाने को बताता है। यानी कि ये दोनों इस समय पे एक साथ एक दूसरे के साथ रहना नहीं चाहते हैं, ऐसा यहाँ पे है कि इन लोगों के बीच में इतनी लड़ाई झगड़े हुए हैं। अगर इन लोगों के बीच में एज गैप भी है ना, तो भी इन लोगों के बीच में लड़ाई झगड़े हुए हैं, इन लोगों के बीच में किसी का कोई लिहाज नहीं हुआ है, इतनी इनके बीच में लड़ाइयाँ मुझे दिखाई दे रही हैं। कहीं ना कहीं इन लोगों के बीच में ईगो क्लैशेस भी हुए हैं। दोनों ये THIRD PARTY और आपके पर्सन दोनों ईगोइस्टिक हैं और इनके ईगो ही इस लड़ाई झगड़े में क्लैश हुए हैं, ये चीज़ दिखाई दे रही है। और इसी वजह से शायद ये लोग ना एक दूसरे को, चाहे वो THIRD PARTY आपके पर्सन को बोल रही हो कि वो छोड़कर चली जाएगी, आपके पर्सन बोल रहे हैं यहाँ पे एक पर्सन दूसरे को ज़रूर बोल रहा है कि भैया वो इस रिश्ते में अब नहीं रहना चाहता, वो जाना चाहता है। अगर ये कोई पेरेंट्स इशू है तो ये हंड्रेड परसेंट आपके पार्टनर ही हैं, वो ऐसा बोल रहे हैं कि वो कहीं चले जाएँगे, ये सब चीज़ें छोड़ छाड़ के, ये रोज़ रोज़ की लड़ाई झगड़े छोड़ छाड़ के वो चले जाएँगे, वो ऐसा तक आपके इस THIRD PARTY को ना बोल रहे हैं, ऐसा यहाँ पे दिख रहा है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को यहाँ पर ऐसा लग रहा है इस THIRD PARTY के साथ कि इसके साथ ना वो प्यार, वो कंफर्टेबल, वो फीलिंग्स नहीं है जो वो एक्चुअली में चाहते हैं, ये चीज़ है। यानी कि वो कहीं ना कहीं इनको ये धमकी दे रहे हैं कि भाई मेरे, मेरे को प्यार व्यार नहीं मिल रहा है और मैं चला जाऊंगा या चली जाऊंगी, ऐसा प्यार की तलाश में, या संन्यासी ले लूँगा ये या ले लूँगी, ये भी हो सकता है। The fool की एनर्जी, यानी कि जैसे एक न्यू बिगनिंग करने को बताता है, बंजारे की तरह रहने को बताता है। आपके पर्सन गाइस थोड़ा ना <clears throat> मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है जितना वो स्मार्ट बन के दिखाते हैं उतना वो THIRD PARTY के सामने बिल्कुल बेवकूफ़ हैं, फूल हैं। यानी कि ये THIRD PARTY आपके पर्सन को पूरी तरह से फूल ही समझती है यहाँ पे, ये चीज़ भी है। जो भी है इन लोगों के इस समय पे ईगो तो क्लैशेस हुए हैं, ये चीज़ दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर इस THIRD PARTY को कहीं ना कहीं ये चीज़ भी समझाने की कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि इन्होंने बहुत करा, इनके साथ जो भी रिश्ता है इस चीज़ में इन्होंने बहुत कुछ करा है, बहुत दिया है, और ये कहीं ना कहीं इन्हें जता रहे हैं कि ये बहुत करते थे इस रिश्ते के लिए। हो सकता है THIRD PARTY ही कर रही हो, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आपके पर्सन की ही एनर्जी मुझे फील हो रही है यहाँ पे। उसके अलग मुझे यहाँ पे five of so, five of cups का कार्ड बता रहा है कि इस समय पे आपके पर्सन बहुत ज़्यादा दुखी हैं, इन्हें रिग्रेट हो रहा है किसी चीज़ के खोने का, किसी चीज़ के जाने का, किसी चीज़ के दूर होने का। इन्हें बहुत ज़्यादा यहाँ पे रियलाइजेशंस हो रहा है। ये ये नहीं समझ पा रहे कि हाँ भाई जो जिस चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा रियलाइज़ कर रहे हैं, इन्हें दुख हो रहा है, उन चीज़ों की तरफ बढ़ने की बजाय ये सैड एनर्जी में मुझे ज़्यादा रहते हुए दिखाई दे रहे हैं।
बेसिकली गाइस मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ना इस THIRD PARTY को बैक दिखाना चाहते हैं, एक डिसीज़न लेना चाहते हैं, बट आपके पर्सन के साथ ओवरऑल एनर्जी आई है टू ऑफ पेंटिकल्स। काफ़ी ज़्यादा जगल भी कर रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं, मतलब एक डिसीज़न लेना चाहते हैं ये कह सकते हो, उस चीज़ के लिए जगल कर रहे हैं, या ये कह सकते हो ये जो डिसीज़न ले लिया उस डिसीज़न को कैसे इम्प्लीमेंट में लाया जाए, कैसे ल-, मतलब उसे कैसे एक फॉर्म में लाया जाए, उन चीज़ों में जगल कर रहे हैं। आपके partner with this the chariot card निकलना चाहते हैं। ये जो भी इनकी ये जो सैड एनर्जी THIRD PARTY के साथ चल रही है, ये जो रोज़ रोज़ की लीडिंग वाला रोल प्ले कर रही है, ये THIRD PARTY से ना अब थक हार कर निकलना चाहते हैं, बट ये उसके ब-, अलावा भी ना ये बहुत ज़्यादा जगल भी करते हुए दिखाई दे रहे हैं। थ्री ऑफ वॉन्ड्स को क्लैरिफाई करके देखते हैं क्या डिसीज़न लेना चाहते हैं ये। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए, क्या डिसीज़न लेना चाहते हैं ये, कहाँ जाना चाह रहे हैं ये, गाइड कीजिए यूनिवर्स। देखिए गाइज, आपके पर्सन इस समय पे अपनी ग्रोथ पे काम करना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने पेंटिकल्स पे काम करना चाहते हैं, पैसा कमाना जान चाहते हैं, बस अप, मतलब अपने आप को बहुत ऊंचा एकदम टॉप ऑफ द वर्ल्ड पहुंचाना चाहते हैं, ये चीज़ दिखाई दे रही है। टू ऑफ पेंटिकल्स क्यों आया है, किस चीज़ में ये जगल कर रहे हैं गाइस, वो गाइड कीजिए यूनिवर्स, किस चीज़ में ये जगल कर रहे हैं। टू ऑफ पेंटिकल्स, बहुत सारे कार्ड्स गिर गए हमारे। टू ऑफ पेंटिकल्स को क्लैरिफाई कीजिए यूनिवर्स और बताइए किस चीज़ में इतना जगल कर रहे हैं, किन दो चीज़ों में दुविधा में है ये, गाइड कीजिए यूनिवर्स। गाइस ये आपकी, आपके लिए और इस THIRD PARTY के बीच में जगल कर रहे हैं। इन्हें कहीं ना कहीं आपकी भी यादें सता रही हैं, ऐसा नहीं है कि आपको ये भुला चुके हैं। अगर आपको लगता है कि ये भुला दिया है इन्होंने, तो इन्होंने अभी नहीं भुलाया है, अभी भी आप इनके दिल में हो और अभी भी आपके साथ ये वही जो सोलमेट और एक ट्विन फ्लेम वाला कनेक्शन होता है ना, वही फील कर रहे हैं और उन्हीं चीज़ों में ये जगल कर रहे हैं, ऐसा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल मैं बोलूँ तो अगर ये जाना भी चाहते हैं ना कहीं, तो आपकी तरफ ही बढ़ना चाहते हैं, आप ही को लेकर जाना चाहते हैं, ऐसा यहाँ पे दिख रहा है। चैरियट को क्लैरिफाई कीजिए यूनिवर्स, मेरे व्यूअर्स के पर्सन किधर बढ़ना चाहते हैं ये, गाइड कीजिए यूनिवर्स, किधर मूवमेंट लेना चाहते हैं।
देखिए गाइस, इस THIRD PARTY के साथ अपने आप को बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे हैं। एकदम ये अपने आप को ना जैसे हर समय नहीं ये लगा रहता है कि यार मैं निकल जाऊँ किसी भी तरह से, बस मैं निकल जाऊँ इस THIRD PARTY SITUATION से, ये इस relationship से मैं बस निकल जाऊँ, चाहे उसके बाद मुझे अकेला ही क्यों ना रहना पड़े, ये ऐसा सोच रहे हैं। लेकिन बस अब ये निकलना चाहते हैं यहाँ से, ऐसा इनके साथ हो रहा है। ये जो मोमेंट चाहते हैं ये अपनी स्टक एनर्जी से निकलने के लिए सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। The fool, new beginning, क्या ये अकेले करना चाहते हैं या किसी के साथ करना चाहते हैं? गाइड कीजिए। गाइस देखिए, आपके पर्सन ना चाहते हैं कि अब इनकी लाइफ में सब अच्छा अच्छा हो, यानी कि इस THIRD PARTY के साथ इनकी जैसे ये कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं, ये सैड एनर्जी में पहुँच जाते हैं, एक दूसरे को जताया जाता है कि भाई हमने इतना करा, तुमने इतना करा, इन सब चीज़ों से ना निकलना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं और चाहते हैं कि अब लाइफ में सब चीज़ें अच्छी हों, मतलब जैसे एक नॉर्मल लाइफ होती है वो जीना चाहते हैं। ये ये रोज़ रोज़ का, अ, दूसरों को जताना ये अब नहीं चाहते। अब चाहते हैं कि भाई अच्छे से जैसे नॉर्मल पर्सन जीता है, रहता है, वो रहा जाए यहाँ पर, ये चाहते हैं अब ये न्यू बिगनिंग के लिए। THIRD PARTY का क्या रोल चल रहा है, थ्री ऑफ कप्स का क्या रोल चल रहा है यहाँ पे, गाइड कीजिए यूनिवर्स। थ्री ऑफ कप्स, दो कार्ड्स गिर गए। THIRD PARTY तो गाइस देखिए आपके पर्सन को अभी भी जीतना चाहती है, उन पे जीत हासिल करना चाहती है, अभी भी यही चाहती है कि आपके पर्सन जो भी करें वो इसके अकॉर्डिंग करें, ये गाइड करें और आपके पार्टनर चलें। ये THIRD PARTY प्रैक्टिकल बहुत है, दिमाग से बहुत चल रही है, ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं है। ये THIRD PARTY बेसिकली आपके पर्सन को कंट्रोल कर रही है प्रैक्टिकल वे में, यानी कि दिमाग से चल चल के सोच सोच के आपके पर्सन को अपने काबू में करने की कोशिश करती है और अभी भी ये यही चाहती है, इसका यही रोल चल रहा है अभी भी यहाँ पर, ये चीज़ दिखाई दे रही है। ये आपके पर्सन को ना बस गाइस जीतना चाहती है, बस उन पे किसी भी तरह से जीत हासिल करना चाहती है, फिर चाहे उनके ऊपर, फिर चाहे उनके दिमाग पर, फिर चाहे उनके पैसों पर, किसी भी तरह से बस इसे जीतना है, जीत हासिल करनी है यहाँ पर, ये चीज़ दिखाई दे रही है। ठीक है, चलिए देखते हैं ये THIRD PARTY अगर इसे आपके बारे में पता है तो ये आपके बारे में क्या सोचती है, नहीं पता है तो तो ऑब्वियसली कोई बात ही नहीं रही। अगर इसे पता है या इसे थोड़ा सा भी आप पे डाउट है तो ये आपके बारे में क्या सोच रही है, ये चीज़ देखते हैं।
Please universe, please divine, please archangels, please holy angels, guide कीजिए और बताइए मेरे व्यूअर्स के लिए THIRD PARTY क्या सोच रही है, क्या फीलिंग्स हैं इसकी मेरे व्यूअर्स को लेकर करंट में, करंट में ये क्या सोच रही है इनके बारे में, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए। बहुत सारे कार्ड्स आ गए। Five of wands, page of cups, eight of swords. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए THIRD PARTY मेरे व्यूअर्स के बारे में क्या सोच रही है, currentfeelings बताइए। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या सोच रही है ये THIRD PARTY मेरे व्यूअर्स के बारे में। Ten of pentacles, knight of cups. Guide कीजिए यूनिवर्स और बताइए THIRD PARTY क्या सोच रही है मेरे व्यूअर्स के बारे में। फूल। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या फीलिंग्स हैं इस THIRD PARTY की मेरे व्यूअर्स को लेकर। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स। गाइड कीजिए यूनिवर्स। Five of pentacles. यहाँ पे आप लोगों के लिए गाइस नंबर फाइव बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपसे रिलेट कर सकता है, यानी कि मई मंथ। THIRD PARTY का क्या मानना है मेरे व्यूअर्स को लेकर करंट में, गाइड कीजिए। Five of swords, again five number आया है गाइस। हो सकता है आप लोगों को ट्रिपल फाइव भी दिखाई देता हो, यानी कि आप लोगों की लाइफ में कोई बहुत बड़ा मेजर चेंज आने वाला है। वो चेंज बेसिकली आपके थॉट्स पर निर्भर करेगा, यानी कि अगर आप पॉजिटिव सोचोगे तो वो पॉजिटिव चेंज आएगा और अगर आप नेगेटिव सोच रहे हो तो वो चेंज नेगेटिव भी हो सकता है। तो वो चेंज जो है वो आपके थॉट्स के ऊपर है कि आपने क्या मैनिफेस्ट कर लिया। एक कार्ड देखते हैं, गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए क्या है इस THIRD PARTY की फीलिंग्स मेरे व्यूअर्स को लेकर। Three of swords, bottom of the deck four of pentacles. Guys इस THIRD PARTY का ऐसा मानना है कि उसकी लाइफ में ये जो दर्द चल रहा है ना वो सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से है। उसकी लाइफ में जो लड़ाई झगड़े, ये स्टक एनर्जी या अकेले रहने का डर, ये सब चीज़ें जो चल रही हैं ना, उसका सिर्फ और सिर्फ कारण आप हो, उसको ऐसा यहाँ पर लग रहा है। हो सकता है आप अपने पर्सन से मैरिड हो, आपके बच्चे हों, आप फैमिली हो एक तरह से। ये भी हो सकता है आप किसी मैरिड पर्सन से डील कर रहे हो, यहाँ पे ये भी चांसेस हैं। लेकिन जो भी आप लोगों की सिचुएशन में THIRD PARTY है ना, उसको ऐसा लग रहा है कि जो आपके पर्सन ऐसे स्टक वाली एनर्जी फील कर रहे हैं ना, उसके साथ रहने के बावजूद उसका कारण सिर्फ और सिर्फ आप हो। एट ऑफ सोर्ड्स कार्ड वहाँ पे भी आया है ना, आपके पर्सन उसके साथ रहने के बावजूद भी अपने आप को बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे हैं, उसका कारण आप हो, क्योंकि आप उनकी यादों में अभी भी रहते हो, उसका ऐसा मानना है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड ये बता रहा है कि ये THIRD PARTY को ऐसा लग रहा है कि आपने उसे अकेला कर दिया है, उसके पर्सन को आपने उसकी लाइफ से निकाल दिया है, आपने उसे ऐसे बंद अंधेरे कमरे में डाल दिया है और उसका कारण, उसका दोषी वो आपको मानती है। ठीक है, THIRD PARTY कोई भी हो सकती है, फीमेल ही नहीं मेल भी हो सकता है। इस THIRD PARTY को ये भी लग रहा है कि आपके पर्सन की एनर्जी आई है ना the fool की, कि वो अपनी एक न्यू जर्नी स्टार्ट करना चाहते हैं, पैसों पे काम करना चाहते हैं, उसका कारण भी आपको मानती है कि आपने, कि आप लोग अभी भी कम्युनिकेशन में हो, आप लोगों की बातें होती हैं और आप ही ने उनके कान भरे हैं इस चीज़ों को लेकर। जो उसके और आपके पर्सन के बीच में ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ है ना, काफ़ी तू तू मैं मैं हुई है, काफ़ी रॉन्ग वर्ड्स बोले गए हैं, ईगो जो क्लैशेस हुए हैं वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि आपने इनके कान भरे हैं, इस वजह से वो उनसे लड़ रहे हैं, इसका ऐसा मानना है। यानी कि इसको ये नहीं लगता कि आप लोग नो कॉन्टेक्ट जोन में हैं, उसे अभी भी ये लग रहा है कि आप लोग बातचीत कर रहे हो, चाहे उससे छुप के ही कर रहे हो, लेकिन आप कर रहे हो। उसको लग रहा है ये जो दर्द मिला है ना वो सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से है, उसके बीच में जो इतनी लड़ाइयाँ हो रही हैं सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से ये हो रहा है। ये जो फाइव ऑफ वॉन्ड्स है उसके दिमाग में इस समय पे बहुत लड़ाई झगड़े, बहुत कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं और वो नहीं समझ पे समझ पा रही है कि आपके पर्सन को कैसे संभाला जाए, उसकी लाइफ में कैसे रखा जाए। ये चीज़ हो रही है उसके साथ। उसके साथ ही गाइज इसे यहाँ पर ये भी लग रहा है, ये मैं वैसे आपको बता चुकी हूँ कि उसको ये लग रहा है कि आप लोग बातचीत करते हो आपस में, आपके पर्सन ही आपसे बात करते हैं चुप चुप के और उसे ये चीज़ों की खबर नहीं है, और आपके पर्सन क्योंकि आपका साथ दे रहे हैं इसीलिए आप इतना जीत हासिल कर रहे हो। उसको ऐसा लग रहा है अगर वो आपका साथ नहीं देते, वो आपसे बात नहीं कर रहे होते तो आप इतना जीत हासिल नहीं कर रहे होते। तो बेसिकली उसको यही डाउट हो रहा है कि आप लोगों के बीच में कम्युनिकेशन अभी भी जारी है उसके बैक के पीछे, उसका ऐसा मानना है। उसके अलग उसे ये भी लग रहा है कि कहीं ना कहीं आप लोगों का रीयूनियन हो चुका है, यानी कि आपके पार्टनर ने अपनी तरफ से आपको ऑलरेडी ऑफ़र कर दिया है रीयूनियन के लिए। उसको इन चीज़ों का भी डाउट हो रहा है, यानी कि वो अभी भी यही सोच रही है कि आप लोग अभी भी एक कमिटमेंट में हो, एक रिलेशनशिप में हो, उसको ये चीज़ें लग रहा है अभी भी।
ये THIRD PARTY का ऐसा भी मानना है कि आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो। देखिए THIRD PARTY कोई भी हो सकती है, पेरेंट्स भी हो सकते हैं। पेरेंट्स भी ये चीज़ मान सकते हैं कि आप ना उनको लेकर, अपने पर्सन को लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो, आप उन्हें किसी और से शेयर नहीं कर रहे हो, आप उनके पास उन्हें नहीं रहने दे रहे हो और इसी वजह से वो आपकी तरफ अट्रैक्ट भी हैं और आप कहीं ना कहीं उन्हें ना ले जाओगे अपने साथ, उनका ऐसा मानना है। अगर ये कोई पेरेंट्स इशू हैं तो इनका ये मानना है कि आपकी वजह से ही से ही ना उनके घर में इतने लड़ाई झगड़े, इतने कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, घर में परेशानियां चल रही हैं, अशांति हो रही है और इतना दर्द में हैं, तो ये सब चीज़ें सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से, उनका ऐसा मानना है। अगर ये कोई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है तो ऑब्वियसली उसका यही मानना है कि आपने उनके कान भर दिए हैं, आपने उन्हें ज़बरदस्ती स्टक कर रखा है, उसका ऐसा मानना है। आप किसी भी तरह से उन्हें जीतना चाहते हो, उसका ये मानना है। उसको ये भी लग रहा है कि आप बाय हुक बाय क्रुक बस चाहते हो अपने पर्सन को और आप लोग हो भी कम्युनिकेशन में हो भी अभी, वो ऐसा भी मान रही है। उसको ये लग रहा है कि आप लोग ना उसे बहुत पीछे, बैक के पीछे उसे चीट कर रहे हो, उसके दिमाग में ये सब चीज़ें चल रही हैं। चलिए एंजल्स आपसे क्या कहना चाहती हैं, आप लोगों के बीच में जो भी रिश्ता है, आपके पर्सन और आपके बीच में जो भी रिश्ता है उसके विषय में एंजल्स क्या कहना चाहती हैं। गाइड कीजिए यूनिवर्स और बताइए इस रिश्ते के विषय में आप क्या कहना चाहते हो। गाइड कीजिए यूनिवर्स, बताइए। इम्प्रूविंग हेल्थ, हो सकता है गाइस आपके समय पे हेल्थ अच्छी नहीं चल रही हो तो आपसे बोला जा रहा है आप अपनी हेल्थ पर ध्यान दो, अपनी हेल्थ पे काम करो, ये सब चीज़ें बाद में हैं। अगर आपकी हेल्थ सही नहीं होगी ना तो ये सब चीज़ें होने के बावजूद भी आपकी लाइफ फिर भी सही नहीं रहेगी, तो आपको अपनी हेल्थ पे यहाँ पे ध्यान देना है। मेडिटेशन ब्रिंग्स आंसर्स, आप मेडिटेट करो, आपको आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा, ये बोला जा रहा है आपसे। अबेंडेंस, आपकी लाइफ में अबेंडेंस आएंगी, ऐसा नहीं है कि हमेशा ये बैड फेस चलता रहेगा, अबेंडेंस आपकी लाइफ में लिखी हुई है। परफेक्ट टाइमिंग, जो भी चीज़ें होंगी ना वो परफेक्ट टाइमिंग पे होगी और हो सकता है ये आपका परफेक्ट टाइम भी चल रहा हो, इसके भी चांसेस हैं क्योंकि इन लोगों के बीच में काफ़ी अनबन दिखाई दे रही है। गाइड कीजिए universe. The situation will improve, जो THE SITUATION है ना आप लोगों के बीच की वो इम्प्रूव हो जाएगी। ये मैं आपके लिए कार्ड्स निकाल रही हूँ, आप दोनों के बीच में जो रिश्ता है यानी कि आपके पर्सन और आपके बीच में जो रिश्ता है, THIRD PARTY का इससे कोई मतलब नहीं है। तो आपसे बोला जा रहा है आपकी जो THE SITUATION है वो इम्प्रूव हो जाएगी। एक कार्ड और देख लेते हैं।
पीसफुल रिजॉल्यूशंस। आप लोगों के बीच में ये जो अनबन चल रही है, जो लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, जो डिबेट्स हो रही हैं ना, उसका एक बहुत शांति से बैठकर सॉल्यूशंस निकलेगा, ऐसा आपसे एंजल्स बोल रही हैं आपके रिश्ते के विषय में, ठीक है। THIRD PARTY कुछ भी नहीं कर सकती क्योंकि जो एंजल्स ने लिख दिया आप लोगों के लिए वो लिख दिया, ये चीज़ है। तो गाइज़ ये थी मेरी रीडिंग। I hope आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आई हो, आपसे रेजोनेट करी हो। अगर आपको मेरी ये रीडिंग पसंद आती है, आपसे रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मुझे बताना और मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा, ताकि इसी तरह से और अच्छी अच्छी रीडिंग्स और अच्छे अच्छे टॉपिक्स मैं आपके लिए लेकर आ सकूँ और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूँ ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। ओके, टाटा, बाय बाय।